खजाने की खोच फिर क्या था दोनों दोस्तों ने तै किया कि वो इस खजाने की खोज में जाएंगे अगली सुबह अमरजीत और विशाल ने अपने रास्ते की योजना बनाएं वो लोग रस्ते में कही खोण न जाएं इसलिए उन्होंने एक नक्षा भी बना लिया और फिर वो तीनों दोस्त पक्का तिरादा करके निकल गए कजाने की तालाश में थोड़ी देर चलने के बाद विशाल को अचानक से बहुत तेज प्यास लग जाती है खोड़ा ठूंदने पर उन्हें एक छोटा सा तालाब मिलता है लेकिन जैसे ही वो लोग पानी पीने के लिए तालाब के पास जाते हैं तो वो लोग देखते हैं कि पानी में सोने के छोटे छोटे कण है ये देखके उन्हें यकीन हो जाता है कि वो लोग कजाने के बहुत पास है और इससे उनका आत्म विश्वाश भी बढ़ जाता है वो लोग तालाब से पानी पीते हैं और अपना सफर जारी रखते हैं काफी देर चलने के बाद वो दोनों जंगल के बीच में एक गुफा के बास पहुँचते हैं जो की देखने में बहुत भयानक लग रही थी उसकी नजर गुफा में पढ़ी एक किताब पर पढ़ती हैं जो की देखने में बहुत पुरानी थी जब वो उस किताब को खोल के देखते हैं तो वो दोनों हैरान रह जाते हैं दरसल वो किताब एक जादुगर की थी उस किताब में लिखा था खजाना इसी गुफा के पास ही कहीं है लेकिन उसे ऐसी जगह छुपाया हुआ है जिस जगह के बारे में तुम सबसे कम सोचोगे इतना पढ़ने के बाद किताब गायक हो गई अब क्या था दोनों फिर से लग जाते हैं गुफा के अलग-अलग इससे में कजाने को ढूंदने लेकिन फिर भी उन्हें कुछ नहीं मिलता है अचानक अमरजीत बोलता है क्यों न हम गुफा के पीछे ढूंदे उसके बाद दोनों दोस्त गुफा के पीछे पहुँचते हैं जैसे ही वो लोग वहां पहुँचते हैं तो वो लोग हैरान रह जाते हैं वहां पर एक बहुत ही सुन्दर बगीचा था उस बगीचे में बहुत सारे सुन्दर सुन्दर फूल और काफी पेड़ पौधे थे उनमें से एक पेड़ पे एक सोने की माला लटकी हुई थी उस माला को देखके एक दोस्त बोला ओ ना हो खजाना इसी पेड़ के निचे होना चाहिए उसकी बाद से बाकी दूसरा दोस्त भी सहमत था फिर क्या था उन्होंने आफ देखाना था वहाँ पर खोदना शुरू कर दिया थोड़ी देर खोदने के बाद उन्होंने देखा कि वहाँ सोने से भरा एक संदूक है उस संदूप को देखने के बाद उनकी कुशी का ठिकाना नहीं था आखिर उन्हें वो खजाना मिल ही गया जिसके लिए उन्होंने इतनी महंत की थी वो दोनों खुश थे क्योंकि वे एक दूसरे के दोस्त थे और उनके बीच बनी ये दोस्ती अनमोल थी और इसी तरह अमरजीत और विशाल ने उस खूबसूरत खजाने के साथ साथ अपने दिल की खुशी बाटी और खुशी-खुशी अपने घर की पोर लोट गए यह कहानी हमें सिखाती है कि अगर हम द्रेड विश्वास रखें साथ मिलकर काम करें और साहस दिखाएं तो हम किसी भी खुशाब को पूरा कर सकते हैं और सबसे महत्वपूल बात है कि दोस्तों की सच्ची दोस्ती पमेशा अनमोल होती है